नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज हम आप सभी को एक बहुत ही बड़ी राज की बात बताने वाले हैं। जी हां दोस्तों, जो कि दोस्तों आपके जीवन को बदलकर रख देगी। जी हां दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि इस बात से अब अनजान थे। जी हां दोस्तों, इस संकेत को आप समझ नहीं पाए हैं। दोस्तों, एक प्रकार से कहें तो भगवान सभी की किस्मत में कुछ ना कुछ रास्ता देकर ही भेजते हैं। जी हां दोस्तों, चाहे वह रास्ता स्त्री के रूप में बदलेगी या फिर आपके कर्मों को देखकर भगवान रास्ता चुनते हैं। जी हां दोस्तों, तो दोस्तों आज हम आप सभी को यह राज की बात बताने वाले हैं कि दोस्तों अब आपका वह इंतजार की घड़ियां समाप्त हो गईं जो अब इस जन्म में होने वाला है, वह अब होकर ही रहेगा। जी हां दोस्तों, दोस्तों आप सभी को बता दें कि आपके जीवन में सच्चा प्यार करने वाले जीवन साथी आने वाले हैं। जी हां दोस्तों, ये स्त्री दोस्तों आपका जीवन बदल कर रख देगी। जी हां दोस्तों, यहां तक कि आपके घर में धन दौलत रुपया पैसा सब कुछ अब आपको ये स्त्री देने वाले हैं। दोस्तों ये स्त्री इतना खुशनसीब है कि दोस्तों आपकी किस्मत में आते ही आपका जिंदगी स्वर्ग जैसे बन जाएंगे। जी हां दोस्तों, आपका वह सारे सपना, वह कामयाबी, वह उम्मीदें सब कुछ एक एक करके पूरा होने लगेंगे। जी हां दोस्तों, यह एक प्रकार से कहें कि यह स्त्री हीरे से भी कम नहीं है। जी हां दोस्तों, दोस्तों हम वीडियो में आपको बताएंगे कि वह कौन स्त्री है, इसका नाम क्या है और यह स्त्री कहां रहती है। जी हां दोस्तों, यह स्त्री ज्यादा दूर की नहीं है। दोस्त, यह स्त्री आपके कुछ दूरी पर ही है। यह आपको अपने मन से भी पसंद करती है, लेकिन दोस्तों किसी कारणवश यह आपको बोल नहीं पाती है। जी हां दोस्तों, आपको पाने के लिए यह स्त्री भगवान से कई मन्नतें भी मांगी है, आपके लिए भगवान से मांग भी लिए हैं, भगवान के प्रति पूजा पाठ भी की है। आपके लिए यह एक पल भी नहीं रह पाती है, दिन रात आपके ख्यालों में ही कोई रहती है। जी हां दोस्तों, एक प्रकार से कहें दोस्तों, यह स्त्री आपके लिए जान तक भी दे सकती है, इतना प्रेम आपसे करती है। जी हां दोस्तों, और यह आज नहीं बल्कि दोस्तों आपका जन्मों जन्मों का साथी भी है। जी हां दोस्तों, दोस्तों यह स्त्री में एक से बढ़कर एक खासियत है दोस्तों। इसका मुस्कान ही लोगों के दिल को छू लेते हैं। दोस्तों, जो एक बार इस स्त्री को देख लेता है उसका हर काम पूरा हो जाता है। इतनी बड़ी खासियत है इस स्त्री में। जी हां दोस्तों, और दोस्तों यही स्त्री आपको इतना प्रेम करती है। अब एक सबसे खास बात दोस्तों, हम आपको बता दें कि यह सब बातें जो हम आपको बता रहे हैं, इन्हें गलती से भी मजाक मत समझ लेना। ये आपके जीवन में होने वाली सच्ची घटनाएं हैं और इन्हें हम अपने मन से नहीं बता रहे हैं। ये आपकी ग्रहों की चाल बोल रही है।
आपको हम बता दें कि शुक्र एक ऐसा ग्रह है जो स्त्री सुख के लिए जिम्मेदार होता है और जिस इंसान की जिंदगी में कुंडली में राशि में शुक्र बलवान हो जाता है, उसे स्त्री सुख निश्चित तौर पर मिल ही जाता है। इसी वजह से जो भी कुछ हम आपको बता रहे हैं वह आपकी राशि में लिखा हुआ है। आपके ग्रहों की चाल में यह बताया जा रहा है। जी हां दोस्तों दोस्तों हम आपको हर एक घटना बिल्कुल ज्यों की त्यों वास्तविक घटना के तौर पर बताएंगे। आपको बस ठंडे दिमाग से इन बातों को समझना है। दोस्तों, जीवन में जो भी घटनाएं घटित होती हैं उनमें ईश्वर का कहीं ना कहीं योगदान होता है। आपकी जिंदगी को बदलने का प्रयास होता है और ईश्वर हमेशा आपके साथ है। यह आपको ध्यान में रखना होगा, क्योंकि आपका मन, आपका दिल बहुत ही सच्चा है। आप हमेशा दूसरों की खुशी से खुश होते हैं, दूसरों के दुख से दुखी होते हैं, जो कि आपकी एक अनोखी आदत। अक्सर संसार में इसका उल्टा होता है। लोग दूसरों के सुख से दुखी होते हैं, दूसरों के दुख में दुखी होते हैं, आनंद लेते हैं, मजे लेते हैं, लेकिन आपके साथ ऐसा कुछ भी नहीं है। इसी वजह से आपका सच्चा मन, आपकी सच्ची भावनाएं ईश्वर को आपकी ओर आकर्षित करती हैं। इसी वजह से अब ईश्वर ने भी शायद यह निर्णय ले लिया है कि आपके जीवन में सुख ही सुख की घड़ियां अब आकर ही रहेगी। तो इस वीडियो को आप ईश्वर का आशीर्वाद मानें और भगवान का प्रसाद समझकर इसे स्वीकार करें। वीडियो को पूरा देखें, हमने बहुत मेहनत की है। दोस्तों, इस वीडियो को बनाने में बहुत सारी ज्योतिषीय आकलन, जोड़, गणित, गुणा भाग लगाया है, तब जाकर हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। बिना समय गंवाए आज के इस वीडियो को प्रारंभ करते हैं, लेकिन इससे पहले आपसे एक निवेदन है, हाथ जोड़कर निवेदन करते हैं। दोस्तों, कम से कम तीन बार कमेंट में जय मां काली कृपा करो, जय मां काली कृपा करो अवश्य देखना और इंतजार करना। हम कहते हैं कि अगले 24 घंटे में आपको एक बहुत ही अच्छी, बहुत ही सुंदर खबर सुनने को मिल जाएगी। माता काली का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों, यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर देना और बगल में जो घंटी का निशान है उसे भी दबा देना। दोस्तों, ये बिल्कुल ही फ्री है, बस इतना करने से आप हमारे बहुत अधिक मनोबल बढ़ा देंगे। फिर देखिए, हम आपके लिए एक से बढ़कर एक नगीने लेकर आते हैं और आपकी जिंदगी में कई रंग दोस्तों, हम पूरा जोर लगा रहे हैं। बस आपके समर्थन की हमें बहुत अधिक आवश्यकता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों, हम आपको बता दें कि आप एक ऐसे इंसान हैं जो बाहर की चुनौतियों से बिल्कुल भी नहीं डरते हैं। आपका बाहर की चुनौतियां, बाहर के दुश्मन, बाहर की परेशानियां बाल भी बांका नहीं कर सकती हैं। आपका मनोबल बहुत ऊंचा है, आत्म आपका बहुत ही अधिक शक्तिशाली है, लेकिन आपकी कमियां आपके अंदर ही छुपी हुई हैं। आपको चोट आपके अपने ही पहुंचाते हैं और आपके स्वभाव की कुछ ऐसी खामियां हैं जिनकी वजह से आप पीड़ित होते हैं। बिल्कुल उसी प्रकार जैसे कि आप कंकड़ पत्थर भरे हुए रास्ते पर जूता पहनकर चलेंगे तो कोई तकलीफ नहीं होगी, लेकिन उन्हीं कपड़ों में से एक भी कंकड़ यदि आपके जूते के अंदर आ जाए तो आप साफ सुथरे रास्ते पर भी चलेंगे तो आपको बहुत कष्ट होगा। उसी प्रकार आपके अंदर, आपके दिल में, आपके घर परिवार और रिश्तों में जो आपके शत्रु हैं उसी एक कंकड़ के समान है जिन्होंने आपके सुंदर और सरल स्वभाव और आपके सरल जीवन को बहुत ही व्यतीत रखा है, आपको परेशान कर रखा है, नर्क की भट्टी में आपको जलने के लिए मजबूर कर दिया है। तो अब आपको कठोर फैसले लेने हैं और जीवन में लोगों को ना कहना सीखना होगा। जब तक अपना नहीं कहेंगे, भावनात्मक तौर पर कठोर नहीं होंगे, आपको लोग अपना बनकर ठगते रहेंगे, परेशान करते रहेंगे, पीड़ाएं पहुंचाते रहेंगे। और आप इतनी अच्छी और सरल इंसान हैं कि आप तो अपनों के द्वारा ठगे जाने के बाद भी उनकी शिकायत नहीं करते हैं, सब कुछ चुपचाप सह लेते हैं और मुस्कुराते रहते हैं। यही तो आपकी खूबसूरती है। बस एक बात हम आपसे कहना चाहेंगे कि आपको अपनी मन को मजबूत करना है और अपने स्वभाव की छोटी छोटी कमियों को दूर करना है। दोस्तों, याद रखें कि जो इंसान सरल होता है, सीधा और सच्चा होता है, वह इंसान भगवान का बहुत अधिक प्रिय होता है। लेकिन दोस्तों, हम आपको बता दें कि आपकी एक छोटी खामी और भी है कि आपका जब मन खराब हो जाता है, जीवन की परेशानियों से हुई जनों से जब आप डूब जाते हैं, तंग हो जाते हैं, तो फिर आपका मन भगवान से भी दिल नहीं लगता है, विश्वास आपका हिलने लगता है और आपको लगता है कि शायद भगवान जानबूझकर आपको तकलीफ में डाले हुए हैं, आपको पीड़ाएं पहुंचा रहे हैं। तो दोस्तों, हम आपको बता दें कि आपको दो काम करने हैं। पहला काम यह है कि आपको केवल सच्चे मन के साथ पूरी मेहनत और लगन से अपने काम को करना है, बिना किसी की परवाह किए हुए, न किसी व्यक्ति की, न किसी रिश्ते की और ना ही स्वयं भगवान की भी परवाह किए बिना, क्योंकि भगवान ने तो खुद ही कहा है गीता में कि हे अर्जुन, तू कर्म किए जा, फल की इच्छा मत कर, वह तो मैं तुझे दूंगा, पर मंडे वाधिका रस्ते मां फलेषु कदाचन, फल की इच्छा तुझे करनी ही नहीं है। तू तो बस इस जीवन के सफर का आनंद लिया जा।
दोस्तों, याद रखो कि जब हम इसी बस में सफर करते हैं तो हमें तो पता भी नहीं होता कि ड्राइवर कौन है, लेकिन हम तब भी बिना किसी चिंता के बस में बैठ जाते हैं। ना ही हम ट्रेन में कभी सोचते हैं कि इसे कौन चला रहा है। हवाई जहाज में भी हम नहीं सोचते कि इससे कौन। बिल्कुल बेफिक्र होकर यात्रा करते हैं और सही स्थान तक पहुंच भी जाते हैं। लेकिन जिंदगी में हम क्यों इतनी चिंता करते हैं कि हम हर एक गम को खुद करना चाहते हैं, हर एक निर्णय अपनी ताकत से लेकर जीवन को खुद से बदलने की कोशिश करते हैं। लेकिन हम भूल जाते हैं कि इस जीवन को चलाने वाला तो स्वयं भगवान है, वही हमारे निर्णय ले रहा है, उसी ने हमें जीवन दिया है और वही हमें मृत्यु भी देगा। हमारे जीवन का हर एक कार्य ईश्वर की आज्ञा से ही चलता है, तो फिर हम क्यों नहीं जीवन का आनंद लेते हैं जो हम हर काम को खुद अपनी ताकत से करने की कोशिश करते हैं। कार्य तो करते हैं तो कोई बात नहीं, अच्छी बात है, करिए, लेकिन कार्य के परिणाम से हम दुखी क्यों हो जाती हैं? परिणाम तो ईश्वर दे रहे हैं, क्योंकि हमारे जीवन की जो गाड़ी है उसके ड्राइवर स्वयं भगवान है। अब तो बस यात्रा का आनंद लीजिए। इतनी सारी बातें हमने आपसे जो की हैं, वे बातें केवल हम इसलिए आपसे कह रहे हैं क्योंकि हम आपके मन को जानते हैं, आपके हृदय को जानते हैं, और आपका मन और हृदय बहुत ही कोमल है और ऐसे ही कोमल हृदय में भगवान रहते हैं। बस जरूरत है तो आपके अंदर एक छोटे से ज्ञान के दिए को चलाने की भीड़ देखे कि कितना सुंदर प्रकाश आपके हृदय में फैलता है और आपका जीवन कितना शांतिपूर्ण, बिल्कुल एक ठहरे हुए तालाब के समान हो जाएगा। इसमें कोई लहर नहीं है, फिर उसी में दिखेगा आपको ईश्वर का सच्चा प्रकाश। जी हां दोस्तों, और आज जो हमें तकलीफ लग रही है शायद भविष्य में बहुत अधिक सुख देने वाली है। आज की तकलीफ कल का सुख होते हैं। दोस्तों, इसे याद रखना है आपको। अब हम आपको बता दें कि इस समय आपको शांत रहने की बहुत आवश्यकता है। आपके मन में थोड़ा सा चंचलता रहेगी, भविष्य को लेकर चिंताएं और डर भी रहेंगे। एक अनजान सा भय आपको सताता रहेगा। आपको अपने मन को शांत रखने की आवश्यकता है। आप ज्यादा से ज्यादा अपना समय कार्य करने में बिताएं, यानी अपने आप को व्यस्त रखें। अगर आप जरा भी फ्री होंगे तो आपके दिमाग में कई तरह की नकारात्मक विचार उत्पन्न होने लगेंगे। आपके मन में एक उत्तल पुथल का भाव रहेगा, एक द्वंद्व सा चलता रहेगा। ऐसे में आपको किसी भी इंसान के साथ अधिक बात ही नहीं करनी है। ज्यादा बात करने से बात बहस में बदल जाएगी, झगड़ा भी हो सकता है, और यदि बहस होती है और झगड़ा होता है तो आपका सम्मान कम होगा, यानी आपका अपमान हो जाएगा। खास तौर से नकारात्मक लोगों से आपको बचकर रहना है। एक बात हम आपको बता दें कि आप जितनी सकारात्मक है, जितनी सरल स्वभाव के इंसान हैं, उतने ही आपके आसपास के जो लोग हैं नकारात्मक है और उतने ही कठिन स्वभाव के लोग हैं।
यानी कि चेहरे पर कुछ और है और मन में कुछ और है, तो आपको ऐसे नकारात्मक लोगों को ढूंढना है और उसे किसी भी प्रकार की बहसबाजी में नहीं पड़ना है। आपको चुपचाप बस अपने काम से काम रखना है। इस प्रकार आपके कार्यस्थल पर भी आपके किसी सहकर्मी की वजह से एक तनाव की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। किसी प्रकार की बहसबाजी भी हो सकती है। वहां भी हम आपको यही सलाह देंगे कि आप अपने बौद्धिक वालों का प्रयोग करें, अपने बुद्धि को अच्छी तरह से उपयोग में लाए और झगड़े में ना पड़े, बहसबाजी में ना पड़े, क्योंकि अगले दिनों में होगा। यह है कि परिस्थितियां अक्सर आपकी नियंत्रण से बाहर रहेंगे, चीजें आपको कम समझ में आएगी और आपके काबू से बाहर हो जाएंगे, तो ऐसे में आपको संभल संभल कर चलने की आवश्यकता रहेगी। दोस्तों, आपके मन में भी उत्साह की थोड़ी सी कमी रहेगी। एक और खास बात दोस्तों की आपको पैरों में चोट लग सकती है या कमर के किसी निचले हिस्से में दर्द हो सकता है। किसी चोट के लगने की आशंका रहेगी। उस थोड़ा सा संभल कर रहे दोस्तों दोस्तों आपको जल्दबाजी में कोई कार्य नहीं करना है जो कि आपका मन चंचल रहेगा, बेचैनी सी रहेगी और आपका जोश ठंडा रहेगा, तो आप काम को जल्दी जल्दी निपटाने की कोशिश करेंगे, तो आपको जल्दबाजी में काम नहीं करने हैं और कोई भी फैसला आपको जल्दबाजी में नहीं लेना है। ठंडे दिमाग से लेना है और कार्य को भी अपनी गति से करना है। जल्दबाजी नहीं करेंगे, अन्यथा आपको बड़ी हानि हो सकती है। खर्चों के मामले में भी अधिकता रहेगी। किसी न किसी कारण की वजह से पेशा अधिक खर्च हो जाएगा और आपका मन खराब हो जाएगा। लेकिन सब नकारात्मक खबरों के बीच में एक अच्छी खबर यह है दोस्तों की आपका मन धर्म कर्म के कार्यों में लग जाएगा, वहीं आपके मन में ईश्वर के प्रति श्रद्धा भाव जागेगा, आस्था जागेगी और आपका मन करेगा कि आप मंदिर जाएं, ईश्वर की पूजा आराधना करें, जो कि बहुत अच्छी भावना है। आपको यह अवश्य करना ही चाहिए। दोस्तों, हम आपको पिछले वीडियो में, कई वीडियोस में भी यह बता चुके हैं कि आपकी राशि के जातकों का उद्धार तभी होगा जब आप ईश्वर से जुड़ जाएंगे, यानी जितने आप धार्मिक और सात्विक बनकर रहेंगे, आपको उतनी ही जल्दी सफलताएं प्राप्त होंगी, क्योंकि हम पहले भी आपको बता चुके हैं कि आपके मन में जो सकारात्मक भाव है ईश्वर को बहुत प्रिय है और जब आप ईश्वर के नजदीक जाएंगे फिर आपके जीवन में सब कुछ अच्छा होगा, आपके मन के अनुसार होगा। आपको अपने जीवन में जो भी करना है ईश्वर की मर्जी से ही करना है। आप जब ईश्वर से जुड़ेंगे, सकारात्मक होंगे, आध्यात्मिक होंगे, तो अपने आप आपके मन में ऐसे विचार आएंगे, आप ऐसे फैसले लेंगे।
ईश्वर की मर्जी के अनुसार होगी। याद रखिए कि भगवान आपसे क्या कह रहे हैं। भगवान आपसे कह रहे हैं कि तू हर समय वही करता है जो तू चाहता है, फिर तुझे वह मिलता है जो मैं चाहता हूं। फिर तू दुखी हो जाता है तो क्यों ना तू वह कर जो मैं चाहता हूं, फिर तुझे वह मिलेगा जो तू चाहता है और फिर तू सुखी हो जाएगा। यह नियम ऊपर हंड्रेड परसेंट फिट बैठता है दोस्तों। आप एक बार इसे अपने जीवन में लगाकर देखिए, ईश्वर से जुड़ी है। ईश्वर का नाम लीजिए और नकारात्मक नकारात्मक चीजों से, विचारों से दूर रहिए। जो शराब यह किसी भी प्रकार की नकारात्मक गलत गतिविधि से आपको कोसों दूर रहना है। दोस्तों, मैं मांस मदिरा का आपको भूल कर भी प्रयोग नहीं करना है और आपको हमें गुप्त बात बता देते हैं जो कि आपके लिए बिल्कुल रामबाण की तरह कार्य करें कि दोस्तों, आपकी राशि के जातकों पर हंड्रेड परसेंट फिट हो गई है। बात जो हम आपको बताने जा रहे हैं, अगर कोई इस बात को गलत साबित कर दें, इसी वक्त वीडियो बनाना छोड़ दूंगा। इतनी बड़ी बात बोल रहा हूं तो उसको तो हम आपको बता दें कि आपको नियम से हनुमान चालीसा का पाठ रोज करना है, चाहे आप सुबह करें, शाम करें, दोपहर, कल रात को, जब आपको समय मिले आप करिए। दोस्तों से ईश्वर के लिए कोई समय नहीं होता है, सारे समय ईश्वर के ही समय होते हैं। तो आपका जब भाव जागी आप करिए रोज एक बार, 24 घंटे में एक बार हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करिए। आप देखेंगे कि आपका जीवन बिल्कुल आपके अनुसार हो जाएगा, आकर जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। इतनी शक्ति है हनुमान चालीसा के अंदर। बहुत ही सरल है, लेकिन करना बहुत कठिन है, क्योंकि नियमितता बनाकर रखना बहुत कठिन है। लोग नियमित नहीं होते हैं। दोस्तों, एक दो बार दूध लेने से कोई इंसान ताकतवर थोड़े ही हो जाता है। रोज पिया जाए, नियम से किया जाए तो वह शरीर में शक्ति उत्पन्न करता है। लेकिन एक बार यदि आप दो लीटर दूध पी लें, फिर दस दिन तक ना पिए तो क्या सुर्स से ताकत आ जाएगी? नहीं। उस प्रकार आप हनुमान चालीसा का पाठ नियमित करके तो देखिए। बेशक आप संकल्प ले लीजिए, इक्कीस दिन का ले लीजिए, पांच महीने का ले लीजिए। क्या बुराई है दोस्तों? हम अपने दिन के 24 घंटे दुनिया भर के कार्यों में व्यतीत कर देते हैं, तो क्यों नहीं पांच मिनट केवल हनुमान जी के कार्य में लगा दे, और आप देखेंगे कि हनुमान जी खुद आपके जीवन का भार उठा लेंगे। पर्वत उठाने वाले हैं हनुमान जी। आपका जीवन क्या है? कुछ भी नहीं। अब आपको बताते हैं सकारात्मक खबरें जो अगले बहत्तर घंटों में आपके जीवन में घटित होंगे। अब इन सब नकारात्मक खबरों के बीच में बताते हैं वह खबरें जो आपको पसंद कर देगी। अगले 48 घंटों में घटित होने वाली ऐसी घटना है जो आपको सुख देंगे। आपकी एक ऐसे इंसान से मुलाकात होगी जो आपको बहुत अधिक सपोर्ट करेगा, आपको भावनात्मक तौर पर और आर्थिक तौर पर भी मदद करेगा। ये दोस्तों आपको किसी कठिन परिस्थिति से बाहर निकालने में बहुत बड़ी भूमिका निभाएगा।
साथ ही साथ दोस्तों, आपके व्यापार में बिजनेसमैन नए संपर्क बनेंगे, जिससे आपको अपने बिजनेस को बड़ा करने में मदद मिलेगी। और यदि रुपए पैसे को लेकर कहीं कोई विवाद चल रहा था, वैसे आपकी अटक गई थी, मिल नहीं पा रही थी, तो अब समय आ गया है कि वह विवाद सुलझ जाएगा। आपके पैसे आपको वापस मिल जाएंगे, पूरे मिलेंगे, बिल्कुल भी नहीं रुकेंगे। साथ ही साथ दोस्तों, आपका आपकी प्रेमी या जीवन साथी से बहुत मधुर संवाद होगा, बहुत ही अच्छा आप समय बिताएंगे और आपका जीवन साथी आपको बहुत अधिक सपोर्ट करेगा, आपका मनोबल बढ़ेगा और आपको बहुत अच्छा महसूस करवाएगा। और इन सबसे बड़ी बात दोस्तों है कि आपका शत्रु आपका दुश्मन है, आपके सामने हार मान जाएगा, आपके सामने टिक नहीं पाएगा। बस एक ही है, आपको ईश्वर से जुड़ना पड़ेगा। यदि आपके मन में जो धार्मिकता के विचार उत्पन्न हो रही हैं, उसी के अनुसार आप धार्मिक हो जाती हैं, ईश्वर से जुड़ जाते हैं, मंदिर जाते हैं, पूजा पाठ करते हैं, तो आपका आध्यात्मिक बल इतना अधिक बढ़ जाएगा कि आपका शत्रु जो आपके खिलाफ योजनाएं बना रहा है वह विफल हो जाएगा। उसका आपके ऊपर से मन हट जाएगा, वह कहीं और अन्य समस्याओं में उलझ जाएगा। दोस्तों, इसी के साथ साथ दोस्तों, सकारात्मक नजरिए के साथ यदि आप चलते हैं तो आपके कार्य क्षेत्र पर आपका वर्चस्व बढ़ेगा। आपके विरोधी भी आपकी तारीफ किए बिना मांगे नहीं। कार्ड इसका यह है कि आपके कार्य करने की शैली यानी कि कार्य करने के तरीके इतने शक्तिशाली, इतने प्रभावशाली हैं कि आपके उच्च अधिकारी तो आपसे प्रभावित रहते ही हैं, आपके विरोधी भी आपकी तारीफ किए बिना रह नहीं सकते हैं। साथ ही साथ दोस्त होते हैं। अगले तीन दिनों में आपको एक बहुत ही शुभ समाचार मिलेगा जो आपका मूड ही बना देगा, आपका मन प्रसन्न हो जाएगा। तो ये तो सारी बातें थीं जो आपके राशिफल से जुड़ी हुई थी, आपके जीवन से जुड़ी हुई थी। अब बात करते हैं उस महिला की जो आपके जीवन में अगले बहत्तर घंटों में आने वाली है। जी हां दोस्तों, वह महिला आपको बहुत अधिक मोटिवेट करेगी, आपकी प्रेरणा भरने का कार्य करेंगी, आपको हिम्मत बढ़ाएगी और आपको जीवन से लड़ने का, संघर्ष करने का बल प्रदान करेगी। और हम आपको बता दें कि यह जो महिला है, इस महिला के आपके जीवन में आते ही सकारात्मक घटनाएं घटना शुरू हो जाएंगी, क्योंकि आपकी आध्यात्मिक ऊर्जा, आपकी आत्मिक ऊर्जा सकारात्मक हो जाएगी। जैसा कि हम अपने पिछले कई वीडियो में बता चुकी है कि आपके आसपास एक ऊर्जा का क्षेत्र होता है। हर एक इंसान के आसपास ऊर्जा का एक क्षेत्र होता है। यदि वह ऊर्जा का चित्र सकारात्मक होता है तो वह इंसान जो भी फैसले लेता है उस सच होने लगते हैं।
इंसान ईश्वर का प्रिय हो जाता है और उस इंसान के जीवन में सारी घटनाएँ अच्छी होने लगती हैं, यानी वह अपने जीवन को नियंत्रित करने लगता है। लेकिन इस ऊर्जा के क्षेत्र को सकारात्मक बनाए रख पाना बहुत कठिन होता है, क्योंकि आपने किसी की जरा सी बुराई भी कर दीजिए, आपके मन में जरा सा करो या खिलाने या कोई भी नकारात्मक भाव, तो आपका यह क्षेत्र नकारात्मक होने लगता है। तो आप जब इस महिला के संपर्क में आएंगे तो आपका ऊर्जा क्षेत्र सकारात्मक होने लगेगा। ये दोस्तों ध्यान से सुनिए, किस महिला का नाम क्या है और यह महिला आपको कहां मिलेगी। महिला का नाम का पहला अक्षर है वह आ है और यह मेष राशि की महिलाएं। ये दोस्तों, यह महिला आपसे पहले भी कई बार मिल चुकी है, लेकिन अब यह आपसे जो मिल रही है ईश्वर की कृपा है, क्योंकि आपके जीवन को बदलने की जिम्मेदारी अब ईश्वर ने उठा ली है। हो सकता है कि आपके जीवन में इस महिला का सीधा प्रवेश ना हो, आंशिक प्रवेश हो, लेकिन कहीं ना कहीं सही है। महिला आपको मदद अवश्य करेगी, किसी न किसी रूप में यह आपके जीवन में बदलाव अवश्य लेकर आएगी। अब यहां पर सोचने वाली बात यह है कि कुछ लोग तुरंत खड़े हो जाएंगे और विरोध में आ जाएंगे, करेंगे कि हमारे जीवन में तो कोई महिला नहीं आई, हमारे जीवन में तो कोई बदलाव नहीं आया। तो दोस्तों, हमने आपसे पहले ही कह दिया है कि आपकी राशि के जातक यदि धार्मिक है, ईश्वर का नाम लेते नित्य ईश्वर को पूजते हैं, मन में सकारात्मक भाव रखती है, तभी ग्रहों की चाल का प्रभाव आपके ऊपर रहता है, सकारात्मक रहता है, अन्यथा कोई भी शक्ति आपके जीवन को बदल नहीं सकता। ताकि आप नकारात्मक रहेंगे, आप हर चीज पर शक करते रहेंगे तो आपका जीवन कभी नहीं बदलेगा। शक करने वाले लोग तो प्रभु श्री राम पर और स्वयं हनुमान जी पर भी शक कर लेते हैं कि ये तो भगवान ही नहीं है, तो काल्पनिक कहानियां हैं। तो अब ऐसे लोगों को तो भगवान ही सद्बुद्धि देंगे। हम और आप कुछ नहीं कर सकते हैं। जो आपकी राशि कह रही है, जो आपकी ग्रहों की चाल कह रही है, हम वही आपको बता रहे हैं। हम कोई अपने मन से आपको कोई कहानी नहीं सुना रहे हैं। तो आपको अपनी ग्रहों की चाल को यदि पूरी तरह से अपने जीवन में उतारना है, उसका लाभ लेना है, तो हम कई बार कह चुके हैं, फिर कह रहे हैं कि धार्मिक रहिए। नकारात्मक होते ही आपके जीवन में अच्छे ग्रहों की दशा भी आपको बुरा प्रभाव देने लगेगी। यह जहां शुक्र आपको स्त्री सुख देने वाला है, अभी अगले बहत्तर घंटों में वही शुक्र आपको स्त्री सुख से वंचित भी बना सकता है। यानी जहां आपका प्रेम संबंध चल रहा है वह टूट भी सकता है, झगड़ा भी हो सकता है, आपकी जीवन साथी के साथ झगड़ा लड़ाई हो सकता है, क्लियर हो सकता है तो उल्टा हो जाएगा। लेकिन यह होगा क्योंकि आपने खुद ने अपने अंदर नकारात्मकता पाल रखी है।
यदि आप जो शराब करते हैं या कोई गलत गतिविधि में जाते हैं, वेश्यावृत्ति में लिप्त रहते हैं, तो फिर हम क्या कर सकते हैं? इसमें आप खुद ही नकारात्मक है, तो जब नकारात्मक ऊर्जा आपके पास है तो वे नकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करेगी। ऊर्जा को अपनी ओर आकर्षित करने की याद रखिए दो रूप होते हैं। एक सकारात्मक नकारात्मक देने वाला है, वह देने वाला है, वही शुक्र को राक्षसों का गुरु भी कहा जाता है या दोस्त, तो यह राक्षस रहे हैं। इसमें कई प्रकार की नकारात्मक अदाएं भी भरी हुई हैं, तो आपकी सकारात्मक ऊर्जा किसे आकर्षित कर रही है, यह निर्भर करता है कि आपके जीवन में क्या घटित हो रहा है। अब आप शायद समझ में आ गया होगा कि हम आपसे क्या कह रहे हैं। पहले आप पूरी बात को समझ लेंगे तो आप सारी बातें अच्छी तरह से स्पष्ट होने लगेंगे। बस यूं ही आधी अधूरी बात सुनकर कुछ भी कह देना बहुत सरल होता है। दोस्तों, उम्मीद है दोस्तों कि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी समझ में आ गई होगी और आप इस जानकारी का प्रयोग करके अपने जीवन को बदल भी पाएंगे। बाकी आप चिंता ना करिए दोस्तों, हम भी यहां से जोर लगा रहे हैं। हर रोज मां भद्रकाली के हवन में हम आपकी राशि के जातकों की शुभ कामना की प्रार्थना करते हैं। मां भद्रकाली सही रात में करते हैं कि आपके जीवन में सुख समृद्धि आए। मां भद्रकाली के हवन में रोज आपके नाम की आरतियां होती हैं। दोस्तों, आप बस याद रखिए जो हम आपको कह रहे हैं और बातों को समझने का प्रयास करिए। इसके साथ साथ आज की इस वीडियो को विराम देते हैं। जो भी प्रश्न आपके हो कमेंट में लिखें। अगर सही कमेंट होगा, प्रश्न जायज होगा तो हम उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं अगले ज्ञानवर्धक वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। कमेंट में जय मां काली पूरे भक्तिभाव से लिखें। माता की कृपा और आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। जय माता की।